मैंदान में 6 गैंद है टार जोनार पहली गैंद बैक्टू बॉलर इस गैंद को खेला बल्ले के बिल्कुल निजले इससे में गैंद लगी एक रन है रोड कर पूरा किया अब पांच गैंदे स्तारा रहा है कुछ भी कहना इस मैंच में असंभव यह अंतिम गैंद तक मैं समस्तों यह मुकाबला जाएगा इसी पीजबर्दस टंपिंग होती हुए जाबर्दस जंपिंग जाबर्दस गैंद वाजी शुरुआत में रजट ने यह मुकाबला बिल्कुल वन साइड़िट रखा था जब तक बल्ले वाजी कर रहे थे थीन ओबर में ही 50 लगा चुकी थी उठाड़ी की टीम लेकिन जैसे ही रजट आउट हुए और उसके बाद बिकरती हुई पूरी टीम और इस वक्त बहुत ही मजबूत परिस्तिती में चार गैंदों में तीन शक्के लगाने होंगे कुछ भी कहना मुश्किल इसे बीचे अगले गैंद है फुल टॉसे गैंद थी जो सजा मिलनी चाहिए तो देनी भाए बल्ले बाज एक रंच से इसे दूस्टोना पड़ेगा अब तीन गैंदों में फिर से दिन चटके अगर एक चौका भी लगता है तो भी चलेगा लेकिन तीन गैंदों में तीनों पॉंडरी शॉट और यह बिलकुल हमारी आवाज पहुंचती ही गैंद पॉंडरी के बार चे रहों के लिए जैसा कि मैं कही रहा था यह जो मैच अंतिम गैंद तक जाने वाला है तो अंतिम बने हुए इस मैच में बिलकुल अभी भी बने हुए है इस मैच में अगर एक चौका निकल जाता है अगली गैंद में तो अन्तिम गैंद तक यह मुकाबला दो गैंदों दोनों ही पॉंडरी शॉट चाहिए होंगे उठाडी को विजयाईश्री के लिए और यहां पे चाह बार बार कर भी रहा हूं यह अंतिम गहन तक जाएगा मैच और अंतिम गहन तक यह मैच आता हुआ जबर्दस्ट बल्लेवादी कुछ भी कहना नामुम्किन जो मैच में बिल्कुल दवाव बना हुआ था वो अभी भी बना हुआ इस वक्त जो दवाव होगा गहनवाज की दवाओ को हमें पल्पाइब कार 28 जो में पॉद्ग करते हैं हम आज मेच जाना कशूरत मैच गे षाय के बल्लेवादी शताफ पांटेव्ट या पिर यह नंट की तरफ सची गैंड होती है और उससे अंतिम गेंद का इंतजार और अंतिम गेंद के लिए गेंद वाजबे फिलकुल त्यार इसे बेचे अंतिम गेंद है गेंद शेरन और जबार का शॉट हो च्यार रनों के लिए च्यार रनों के लिए शॉट आला कि खूबसूरत शॉट था मात्र एक या दो फुट में समझूगा अंदर ये शॉट एक एंट शेरन जीए था और लास्ट गेंड में चार रन तो खूब सुरत ये मैच हुआ है लेक ये अदेश फुट अंदर तू इस मैच में जो रोमान चाहा है मैच में काफी खूब सूरत रोमान चाहा है जो हम देखना चाहते हैं ग्रिगट में जो हमें पसंद भी है उसी तरह का यह मैं